हे गाइस, तो आज हम adani green जैसे एक छोटे से स्टॉक के ऊपर डिस्कस करेंगे। आपको पता होगा कि adani green भी लगभग जो है थर्टी या फोर्टी रुपीज़ के आसपास ही हुआ करता था। उसके बाद आज के डेट में वो हज़ारों में जा रहा। उसी तरीके से एक छोटा सा स्टॉक है जिसका शेयर का प्राइस अराउंड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास है, ट्वेंटी परसेंट का सर्किट मार रहा और भाई करोड़ों में उसका Traded Volume चल रहा है। मतलब ट्रेडिंग लोगों को, मतलब लोग ज़्यादा माल उठा रहे हैं, बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, मतलब बहुत ज़्यादा वहाँ पर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मेरा एक और यूट्यूब चैनल है जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उसको जाके सब्सक्राइब कर सकते हो। वहाँ पर आप लोगों को एक्स्ट्रा नॉलेज, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वगैरह दिया जाएगा, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए है वो। और वहाँ पर एक छोटे से स्टॉक के ऊपर एक छोटा सा नॉलेज दिया गया है जो आपको अच्छा लग सकता है, तो उस चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो ये रहा आपके सामने, ये देखोगे तो लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास आप लोग को तेज़ी देखने को मिला। ये मैं वन डे का चार्ट दिखा रहा हूँ, मतलब केवल आज का। तो मार्केट बहुत बहुत आराम से ऊपर हुआ था, आराम से धीरे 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 लोगों को कंफ्यूज किया और धड़ से जैसे मार्केट क्लोज होने वाला था कितने बजे के आसपास, मतलब थ्री ओ क्लॉक के आसपास, इतना समझ लीजिए, सही है, थ्री ओ क्लॉक के आसपास, टू या थ्री क्लॉक के आसपास उतना ही। मतलब जैसे ही मार्केट बंद होने में घंटे दो घंटे बचे थे, लगा सर्किट लगाने और लोग बस देखते रह गए, बीस परसेंट का सर्किट। उसके बाद ये तो मैं आप लोगों को वन डे का चार्ट दिखाया, वन मंथ का भी अगर आप मैं आपको चार्ट दिखाऊंगा तो अच्छा खासा स्टॉक ने परफॉर्म किया है, है कि नहीं? अच्छा खासा स्टॉक ने परफॉर्म किया है। सिक्स मंथ में देखोगे तो भाई देख लीजिए adani green जैसे मतलब रॉकेट बनने की कोशिश कर रहा ये स्टॉक। तो ये रहा आपके सामने, देख सकते हैं Traded Volume शेयर लगभग करोड़ों में किए जा रहे हैं। और आ, ये स्टॉक का नाम है adani power। हम्म, adani power ये चलना स्टार्ट कर दिया, सही है। तो आज के डेट में अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छा ओपनिंग भी दिया था और प्रॉफिट करने के लिए बहुत अच्छा मौका भी दिया था। अब देखिए जैसे कि मैंने लिखा है कि adani green जैसा आपको मुनाफा दे सकता है, तो बहुत सारे लोग भाई कन्फ्यूज़न में हैं और adani green के बारे में पूछना चाहते हैं क्या करें, क्या करें, लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। देखिए मैं आपको बोलूँगा adani green में कोई डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि लोग पूछेंगे भाई adani green में भी पूछेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है, टेंशन मत लो। काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे चुका है स्टॉक, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे चुका है, मतलब बहुत ज़्यादा दौड़ रहा था, बात सही है ना, दौड़ रहा था। अब हम क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा रनिंग कर लेते हैं तो क्या हो जाता है, थक जाते हैं, हमें रेस्ट चाहिए होता है, रेस्ट चाहिए होता है ना, जो वो रेस्ट मूवमेंट है ना वही आ चुका। आरती ड्रग भी देख लीजिए किस तरीके से रॉकेट बन के जा रहा था। आरती ड्रग लगभग एक महीने हो चुके हैं या दो महीने हो चुके हैं, आरती ड्रग कहाँ जा रहा है, ना ही ऊपर जा रहा ना ही नीचे जा रहा। जैसे रिलायंस इंडस्ट्री भी देख लीजिए लगभग दो तीन महीने हो चुके हैं, रिलायंस इंडस्ट्री ना ही ऊपर जा रहा नीचे जा रहा। तो ये क्या हुआ, जो स्टॉक बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है, रन कर चुका है, वो अभी रेस्ट मोड में है, समझने की कोशिश कीजिए। तो यहाँ पर जो है, जो एफ डी आई वालों ने है बहुत बड़ी बिकवाली की है, लगभग अराउंड थाउजेंड करोड़ के आसपास। हम्म, बहुत बड़ा अमाउंट होता है भाई, थाउजेंड करोड़ बहुत बड़ा अमाउंट होता है, जिसकी वजह से यहाँ पर थोड़ी बहुत आपको तकलीफ देखने को मिल रही है। और ये स्टॉक गिर कहाँ रहा है, ये कंसोलिडेट कर रहा है, आप खुद ही देख लो ना, ये देख लो, सही से देख लो, कंसोलिडेट कर रहा तो मैं आपको बोलूँगा टाइम लगेगा भाई, टाइम लग जाएगा, लेकिन बेचने की कोशिश मत कीजिएगा मेरे हिसाब से। और जहाँ तक ये हो सकता है तो थोड़ी बहुत आपको गिरावट देखने को मिल सकता है एज अ करेक्शन के मूड में, करेक्शन के मूड में जो करेक्शन होगा वो हेल्दी करेक्शन होगा, जो हर जगह आपको देखने को मिला, यहाँ देखने को मिला, यहाँ देखने को मिला, यहाँ देखने को मिला, यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लंबे समय में हम ये स्टॉक बेच के निकल जाएँ। अब भाई देखिए कन्फ्यूज़न है लोगों को भाई adani power में इतना ज़्यादा तेज़ी देखने को क्यों मिला। ये भाई आप जाके एलन मस्क से पूछ सकते हो, उन्होंने उन्होंने दो तीन दिन पहले ही बता दिया और उन्हीं के वजह से ये तेज़ी देखने को मिला है। भाई हाँ, वो फॉरेन में तो हैं, लेकिन उनका असर हमारे इंडिया में भी होता है, क्योंकि वो वर्ल्ड रिचेस्ट पर्सन है, समझ रहे हो ना, वर्ल्ड का सेकेंड रिचेस्ट पर्सन है। भाई कुछ बोलने से इंपैक्ट पड़ेगा ना, कुछ तो इंपैक्ट पड़ेगा ना। तो अमेरिका के राष्ट्रपति अगर वहाँ का मान लेते हैं कि पीएम की अगर वजह से कुछ Market में हलचल देखने को मिलती है तो हमारी निफ्टी में भी गिरावट देखने को मिलती है। तो ये क्या होता है, एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं। तो एलन मस्क ने बोला था आसपास, तो ये देखिए दो दिन पहले ही खबर आई थी जहां पर एलन मस्क ने बताया था कि electric car will double global electricity demand, और ये साफ-साफ टेस्ला की तरफ से बताया गया था, सही है। तो इसके वजह से क्या हुआ कि इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है वो बढ़ चुका है, बढ़ चुका है। जो इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन बढ़ेगा तो जितने इलेक्ट्रिसिटी बनाने वाले कंपनी हैं उनको भी तो प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो ये इलेक्ट्रिक कार है, मैं हो सकता है गलती से बोल दिया होगा इलेक्ट्रिसिटी, सही है। तो इलेक्ट्रिक कार के बारे में बात की जा रही है। जब इलेक्ट्रिक कार आएगा तो वहाँ पर क्या चाहिए होगा, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होगा। तो वो, वो जब आएगा ना तो ग्लोबल Market में जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका डिमांड बढ़ जाएगा और दुगना हो जाएगा, दुगना हो जाएगा, क्योंकि हर जगह पावर सप्लाई चाहिए होगा। भाई मैं आपको बता दूँ sixty nine, sorry, sixty nine thousand से भी ज़्यादा पेट्रोल पंप है। अगर यहाँ पर सिक्सटी नाइन कुछ ऐसे ही यार, हो सकता है मैं नंबर में गलत बोलता हूँ इसलिए माफ़ी चाहता हूँ, गूगल में आप देख लो। तो इतना जो है इंडिया की बात की जा रही है। तो यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पर लगाना पड़ेगा चार्जिंग सिस्टम। तो उसके लिए पावर को क्या करना पड़ेगा, ये, अ, वहाँ पर लेकर जाना पड़ेगा। तो वहाँ पर बड़े-बड़े, मतलब बहुत बड़ा ये करना पड़ेगा, ट्रांसफार्मर वगैरह लेके जाया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने के लिए कोई मतलब बनाया जाएगा, वहाँ टेक्निकली कुछ बनाया जाएगा। तो उससे होगा क्या कि उनका कंजप्शन बढ़ जाएगा। क्योंकि देखने आपने देखा होगा ना, कभी देखा होगा कि दस पहिए वाले बहुत बड़े-बड़े गाड़ी होते हैं, है कि नहीं है। और कोई आपने सुना होगा ट्वेंटी, मतलब बहुत ब-, बड़े बीस पहिए वाले, सौ पहिए वाले होते हैं। तो इतने जो बड़ी-बड़े गाड़ी को एनर्जी चाहिए होगा, वो एनर्जी कहाँ से आएगा भाई? इलेक्ट्रिक चार्ज करना पड़ेगा ना, तो इतना ज़्यादा एनर्जी होना चाहिए ना हमारे पास, होना चाहिए ना चार्ज करने के लिए। और इसको इतना ज़्यादा पावर चाहिए, जो सोच लीजिए जो सौ पहिए वाले गाड़ी होते हैं या अस्सी पहिए वाले गाड़ी होते हैं, मतलब बोल रहा हूँ बहुत लंबे लंबे भी होते हैं, उतना पावरफुल होते हैं। तो ये सबको जो हेवी ट्रक होते हैं उनको ज़्यादा पावर चाहिए होगा, तो उनको कौन देगा? जो पावर वाले हैं वही कंपनी देंगे ना। अब बैटरी वाले कंपनी आएंगे तो वो क्या करेंगे, वो बैटरी बनाई देंगे, वो स्टोर करने के लिए जगह देंगे, आपके जो, जो भी व्हीकल्स होंगे उसमें स्टोर करने के लिए जगह देंगे। लेकिन इसको बार बार देने के लिए कौन आएगा भाई? वो पावर वाले कंपनी आएंगे ना। अब नीचे कंक्लूजन देख लीजिए, और कोई भी लगभग चार घंटे पहले आपको यही चीज़ बताया जा रहा है कि electric utility stock gain. Utility का मतलब क्या होता है? यूटिलिटी वो चीज़ होता है जो फर्स्ट टाइम में, जो फर्स्ट टाइम लेते हैं, मतलब जो जितना टेस्ट होता है उस तरीके से। तो इसका जो है यूटिलिटी बढ़ता जा रहा, बढ़ता जा रहा है। इस वजह से adani power में, जे एस में जितने में भी है, लगभग यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट, यहाँ पर फोर्टीन परसेंट के आसपास देख लीजिए, पावर वाले कंपनियों में आपको तेज़ी देखने को मिलेगा। और कुछ भी नहीं है, क्योंकि एलन मस्क ने बता दिया है, और भाई उनकी पूरी कंपनी जो है इलेक्ट्रिक हो चुकी है, जो पूरा कार है एलन मस्क का, जो टेस्ला है, वो पूरी तरीके से जो है लगभग आज से बहुत दिन पहले से वो इलेक्ट्रिक के लिए काम कर रही है। तो ये एक बड़ी खबर है। तो जितने भी पावर वाले कंपनी है उस पर फोकस करें। और इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अडानी किसी चीज़ में पीछे है क्या? adani green, adani green की बात की जा रही है, सोलर पैनल बनाने में नंबर वन है कि नहीं? अडानी गैस, अडानी गैस भी भाई गैस बनाने में नंबर वन। adani power, भाई पावर बनाने में नंबर वन क्यों नहीं बन सकता? तो मैं बोलूँगा ऐसे स्टॉक पे ध्यान रखो, प्रॉफिट बनेगा, बड़ा प्रॉफिट बनेगा, पैसा आएगा तो आपको पता नहीं चलेगा इतना ज़्यादा पैसा कहाँ से आएगा। आप निफ्टी फिफ्टी स्टॉक खरीदोगे, हो सकता है कि आपको एक साल में आपको ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिले, और यहाँ केवल एक दिन का कमाल है। सोच लो, मतलब पाँच साल में आपका पैसा अगर डबल होता है, चलो यार मान लेते हैं त्रिबल होता है, तो ये लगभग आपको पाँच साल में हो सकता है हज़ार दो हज़ार परसेंट का प्रॉफिट दे देंगे। आप पैसा डबल त्रिबल करने के पीछे पेट हो और दो तीन हज़ार रुपये के, दो तीन हज़ार परसेंट का प्रॉफिट देके ऐसे स्टॉक निकल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से आपको समझ में आया होगा, अगर समझ में नहीं आया है तो भाई फिर से कमेंट करो, मैं समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमैट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हैं, तो आप अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर दीजिए बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपका डीमैट अकाउंट फ्री में ओपन होता है तो धीरे धीरे आप लोगों को नॉलेज वगैरह भी मिल जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना चाहिए, नहीं खरीदना चाहिए, बेच देना चाहिए, नहीं बेचना चाहिए, intraday, future option, short term, long term, ये सब आपको बताया जाएगा। तो डीमैट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आप लोगों को नॉलेज वगैरह दिया जाएगा। केवल ट्वेंटी रुपीज़ ली जाएगी, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है।